Anatomy of cockroach. The alimentary canal present in the body cavity is divided into three regions, that is foregut, midgut and hindgut. So यहाँ पे जो एलिमेंट्री कैनल है बॉडी का, तो ये तीन रीजन्स में डिवाइडेड है। फर्स्ट है फोरगट, सेकंड है मिडगट एंड थर्ड है हाइंडगट। सो आप फिगर सेवन पॉइंट सिक्सटीन में देखिए, यहाँ पे एलिमेंट्री कैनल शो किया गया है। तो ऊपर की तरफ जो दिख रहा है आपको वो फैरिंग्स है और उसके इधर सलाइवरी ग्लैंड को लेबल किया है और सलाइवरी रिजर्वायर भी है। और फैरिंग्स के नीचे के साइड में इसोफेगस शो किया गया है। इसोफेगस के बाद में जो है वो क्रॉप है, क्रॉप के बाद में गिजार्ड भी शो किया गया है। गिजार्ड के नीचे के साइड में थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर दिख रहा है आपको, वो हिपैटिक सीके है, वो एट हिपैटिक सीके वहाँ पे शो किया गया है। उसके बाद में मेसेंटेरॉन और मिडगट है, देखिए मिडगट को मेसेंटेरॉन भी कहा गया है। उसके बाद में माल्फिजियन ट्यूब्यूल्स है, आप देखिए नीचे में, और इलियम को भी लेबल किया गया है। उसके बाद में कोलोन है और लास्ट में रेक्टम है। तो स्टार्टिंग से देखते हैं, फैरिंग्स शो किया है, उसके बाद में इसोफेगस है, क्रॉप है, गिजार्ड है, हिपैटिक सिके है, मेसेंटेरॉन और मिडगट है, माल्फिजियन ट्यूब्यूल्स है, इलियम है एंड कोलोन है और लास्ट की तरफ रेक्टम है। सो, ये एलिमेंट्री कैनल हो गया कॉकरोच का। सो, यहाँ पे पढ़ते हैं कि ये एलिमेंट्री कैनल बॉडी में प्रेजेंट है, बॉडी कैविटी में, और तीन रीजन्स में डिवाइडेड है, फोर गट, मिड गट और hind gut. The mouth opens into short tubular pharynx leading to the narrow tubular passage called as esophagus. So diagram में देखिए, ये जो माउथ है ये शॉर्ट ट्यूबुलर फैरिंग्स में ओपन हो रहा है। माउथ फैरिंग्स में ओपन होकर नैरो ट्यूबुलर पैसेज में जा रहा है, उसी को इसोफेगस कहा गया है। सो देखिए, शॉर्ट ट्यूबुलर फैरिंग्स पे माउथ ओपन हो रहा है और वो फैरिंग्स से नैरो ट्यूबुलर पैसेज की ओर जा रहा है, वो इसोफेगस है। This in turn open into the sac like structure called as crop used for storing of food. So जैसे अपन माउथ से होके इसोफेगस, माउथ से लेके फैरिंग्स में आए, फैरिंग्स के बाद में नैरो ट्यूबुलर स्ट्रक्चर में इसोफेगस में आए, इसोफेगस के बाद में सैक लाइक स्ट्रक्चर है। अब देखिए क्रॉप यहाँ पर डायग्राम में लेबल किया गया है, तो इसोफेगस के बाद में क्रॉप है और वो क्रॉप में फूड स्टोर किया जाता है, तो ये सैक लाइक स्ट्रक्चर है, इसी को क्रॉप कहा गया है। सो आप डायग्राम में देखिए, माउथ के बाद में फैरिंग्स है। फैरिंग्स क्या है, ये शॉर्ट ट्यूबुलर फैरिंग्स है, छोटी से ये शॉर्ट है।
उसके बाद में नैरो वाला जो है ट्यूबुलर पैसेज वो इसोफेगस है, और उसके बाद में जो सैक लाइक है वो क्रॉप है, और क्रॉप में फूड स्टोर होता है कॉकरोचेस का। Crop is followed by gizzard और प्रोवेंट्रिकुलस। सो देखिए क्रॉप के बाद में डायग्राम में गिजार्ड शो किया गया है, तो गिजार्ड को ही प्रोवेंट्रिकुलस कहा गया है। सो ध्यान में रखिए, the next name of gizzard is proventriculus और ये क्रॉप के बाद में है। It has outer layer of thick circular muscle and inner cuticle forming six highly chitinous plate called as teeth. So ये गिजार्ड के अंदर जो है इनमें आउटर लेयर जो है वो थिक सर्कुलर मसल से बनी है और इनर लेयर जो है वो थिक क्यूटिकुलर लेयर से बनी है और उनमें सिक्स हाईली काइटेनियस प्लेट है, उसी को टीथ कहा गया है। सो गिजार्ड में six highly chitinous teeths present है और gizzard helps in grinding the food particles. So देखिए कि आउटर लेयर जो था वो थिक सर्कुलर मसल से बना है और इनर जो है वो थिक क्यूटिकल से है और उनमें सिक्स हाईली काइटेनियस टीथ है, काइटेनियस प्लेट्स है, उसी को टीथ कहा गया है। और ये गिजार्ड जो है वो ग्राइंडिंग फूड पार्टिकल्स के लिए हेल्प करता है। सो अब देखिए इनमें जो जो कुछ भी फूड आया है सो इनकी ग्राइंडिंग ये गिजार्ड में होती है और इनमें टीथ भी होते हैं। ग्राइंडिंग होती है फूड पार्टिकल्स के गिजार्ड में। The entire foregut is lined by cuticle. So ये पूरा फोरगट जो है ये क्यूटिकल से लाइंड है। A ring of six to eight blind tubules called hepatic or gastric caeca present at the junction of foregut and midgut which secrete digestive juice. So अब डायग्राम में देखिए गिजार्ड के नीचे में हिपैटिक सीके शो किया है, उसी को गैस्ट्रिक सीके भी बोला गया है। और वहाँ पर रिंग से six to eight blind tubule से ring of six to eight blind tubules है, उसी को हेपेटिक और गैस्ट्रिक सीके कहा गया है। और वो फोरगट और मिडगट के जंक्शन पे प्रेजेंट है और ये डाइजेस्टिव जूस सिक्रेट करते हैं। A junction of midgut and hindgut is present another ring of hundred to one fifty yellow colored thin filaments, उसी को माल्फिजियन ट्यूब्यूल्स बोला गया है। सो, देखिए हाइंडगट और मिड गट के बीच में, मिड गट और हाइंड गट के बीच में और hundred to one fifty rings present है, येलो कलर्ड फिलामेंट्स प्रेजेंट है, उसी को माल्फिजियन ट्यूब्यूल्स कहा गया है। सो अब देखिए माल्फिजियन ट्यूब्यूल्स को लेबल किया गया है, तो ये hundred to one fifty yellow colour thin filamentous rings है, इसी को माल्फिजियन ट्यूब्यूल कहा गया है। और माल्फिजियन ट्यूब्यूल्स क्या करते हैं, they help in removal of excretory products from haemolymph. So जो कुछ भी एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट्स है हीमोलिम्फ में का, तो उसको रिमूव करने का काम माल्फिजियन ट्यूब्यूल्स करते हैं। The hindgut is broader than midgut and it is differentiated into ileum, colon and rectum. So hindgut जो है ये ब्रॉडर है मिडगट से। सो अब देखिए डायग्राम में हाइंडगट जो दिखाया है थोड़ा सा ब्रॉड है मिडगट से, आप कंपेयर कर सकते हैं। तो hindgut is broader than midgut and is differentiated into, so इनको डिफ्रेंशिएट किया गया है इलियम, कोलॉन और रेक्टम में। So the rectum opens out through the anus. So last में जो रेक्टम है वो एनस से ओपन आउट हो रहा है। आप देखिए यहाँ पे हाइंडगट में इलियम कोलॉन शो किया गया है, इलियम, कोलॉन और रेक्टम, और हाइंडगट जो है थोड़ा सा बड़ा है मिडगट से। आप देखिए डायग्राम में आपको डिफरेंस समझ में आ जाएगा। सो, एक बार इसे फिर से रिवाइज करते हैं। ये एनाटॉमी में क्या पढ़े अपन, ये एलिमेंट्री कैनल ये जो है बॉडी कैविटी में है और इनमें थ्री रीजन्स है, जैसे कि फोर गट, मिड गट और हाइंड गट। और ये माउथ जो है शॉर्ट ट्यूबुलर फैरिंग्स में ओपन होके फिर नैरो ट्यूबुलर पैसेज की तरफ आया है, उसी को इसोफेगस कहा गया है। इसोफेगस से होके वो सैक लाइक स्ट्रक्चर में ओपन हो रहा है, उसी को क्रॉप कहा गया है। और यही क्रॉप में फूड स्टोरेज का काम होता है। क्रॉप के बाद में गिजार्ड है, गिजार्ड को ही प्रोवेंट्रिकुलस कहा गया है। और यहाँ पे प्रोवेंट्रिकुलस में आउटर आउटर लेयर जो है वो थिक सर्कुलर मसल से बनी है और जो इनर लेयर है वो क्यूटिकल से बनी है। और इनमें सिक्स हाईली काइटिनियस प्लेट है, इसी को तीत कहा गया है। मतलब सिक्स हाईली काइटिनियस प्लेट है, इसी को मिला के तीत बनाया गया है। और गिजार्ड जो है वो ग्राइंडिंग एंड फूड ग्राइंडिंग करता है फूड पार्टिकल्स का, मतलब जो भी फूड आ रहा है स्टमक से और जो भी फूड क्रॉप में आ रहा है तो वो उसका ग्राइंडिंग करता है फूड पार्टिकल्स को। गिजार्ड ग्राइंडिंग के लिए हेल्पफुल है। The entire foregut ये क्यूटिकल से लाइन है।
एक रिंग है six to eight blind tubules की, उसी को हेपेटिक और गैस्ट्रिक सीके बोला गया है। आप डायग्राम में देखिए हेपेटिक और गैस्ट्रिक सीके है और वो प्रेजेंट है फोरगट और मिड गट के जंक्शन में। सो क्वेश्चन यहाँ से पूछ सकते हैं कि हेपेटिक सीके कौन से जंक्शन पे है, तो फोरगट वाला जो है वो ऊपर का है, मिड गट मिडल गट है और लास्ट में हाइंड गट है। तो ऊपर की तरफ हेपेटिक सीके है तो वो फोरगट और मिड गट के बीच में प्रेजेंट है और ये डाइजेस्टिव जूस सिक्रेट करता है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ से ये है कि hepatic caeca digestive juice secrete करता है और वो फोरगट और मिड गट के जंक्शन पे है। उसके बाद में a junction of mid gut and hind gut is present another ring hundred to one fifty yellow colour thin filaments Malpighian tubules. So और एक अनादर रिंग है वहाँ पे hundred to one fifty yellow colour thin filamentous Malpighian tubules हैं। सो आप देखिए डायग्राम में ये मिड गट और हाइंड गट के बीच में माल्फिजियन ट्यूब्यूल्स की hundred to one fifty rings हैं और ये येलो कलर थिन फिलामेंट्स है। तो ध्यान में रखिए येलो कलर थिन फिलामेंट्स वो भी हंड्रेड टू वन फिफ्टी ये ट्यूब्यूल्स है, फिलामेंटस रिंग्स है, इसी को माल्फिजियन ट्यूब्यूल कहा गया है। और इनका काम है this they are helpful in removal of excretory products from haemolymph. Haemolymph से एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट का रिमूवल होता है। और लास्ट में जो है ये हाइंड गट है और ये हाइंड गट जो है मिड गट से थोड़ा ब्रॉडर है और इनमें तीन रीजन्स है, इलियम, कोलन और रेक्टम। अब डायग्राम में देखिए इलियम है, कोलन है और रेक्टम है और रेक्टम एनस में ओपन हो रहा है। सो ये हो गया एलिमेंट्री कैनल। इसके बाद में अपन स्टडी करेंगे blood vascular system of cockroach. So देखिए blood vascular system of cockroach is an open type. So इनमें open type of blood vascular system है। So let's study figure seven point seventeen, blood vascular system of cockroach. तो देखिए यहाँ पे एंटेरियर ऊपर की तरफ एंटेरियर एओर्टा शो किया गया है, नीचे की तरफ एलियरी मसल शो किया है। ये जो ब्लैक कलर के एक्सटेंशन है वो एलियरी मसल्स है और लास्ट में नीचे की तरफ हार्ट के चैम्बर्स है। So let's study cockroach is an open type of cockroach में open type of circulatory system है। Blood vessels are poorly developed and open into the space haemocoel. So इनमें जो ब्लड वेसल्स है ये पुअरली डेवलप है और वो ओपन हो रहे एक स्पेस में, इसी को हीमोसिल कहा गया है।
Visceral organs located in the hemocoel are bathed in the blood, that is hemolymph. So बहुत सारी विसरल ऑर्गन्स जो है ये हीमोसील में आ, है और ये बात हो रही है ब्लड से। सो, मतलब जब भी हार्ट ब्लड पंप कर रहा है तो डायरेक्टली ब्लड ये सब विसरल ऑर्गन्स पे जाके गिर रहा है। तो इनमें वेसल्स, ट्यूब्स, आर्टरीज और वेन्स ये सब नहीं है। इनमें open type of circulatory system है। Open type of circulatory system मतलब इनमें जो कुछ भी ब्लड पंप हो रहा है हार्ट से वो डायरेक्टली ऑर्गन्स के ऊपर हो रहा है। इनमें ट्यूबुलर सिस्टम नहीं है, जैसे कि आर्टरीज और वेन्स नहीं है। सो, यहाँ पे दिया है विसरल ऑर्गन्स जो कुछ भी है वो हीमोसिल में लोकेटेड है और जब भी पंपिंग होता है हार्ट से तो सभी ऑर्गन्स के ऊपर ब्लड से बाथिंग होती है, मतलब बाथ इन ब्लड, और ब्लड को कहा गया है haemolymph. So blood of cockroach is also called as haemolymph. Haemolymph is composed of colourless plasma and haemocytes. So haemolymph क्या है? एक कलरलेस प्लाज्मा है और हीमोसाइट्स प्रेजेंट है। सो, देखिए हीमोलिम्फ का कलर क्या है? कलरलेस है, उसका कुछ भी कलर नहीं है, प्लाज्मा प्रेजेंट है और उनमें हीमोसाइट्स है। Heart of cockroach consist of elongated muscular tube lying along the mid dorsal line of thorax and abdomen. So देखिए mid dorsal line of thorax और एब्डोमेन से जा रहा है और ये इलोंगेटेड मस्कुलर ट्यूब है। कॉकरोच का हार्ट कैसा है देखिए, ये इलोंगेटेड है और मस्कुलर ट्यूब है। अब देखिए डायग्राम में ये बीच से जा रहा है, मतलब मिड डोर्सल लाइन से हो रहा है, मतलब थोरैक्स से लेके एब्डोमेन तक है। तो इसी को हार्ट ऑफ कॉकरोच कहा गया है और ये इलोंगेटेड मस्कुलर ट्यूब है lying along the mid dorsal line of thorax and abdomen. It is differentiated into funnel shaped chambers with ostia on either side. So ये differentiated है, इनमें funnel shaped chambers है। अब देखिए चैम्बर्स जो किया गया है हार्ट के वो तो वो फनल शेप है, ऊपर से नैरो है और नीचे से थोड़ा ब्रॉड है और इनमें ऑस्टिया प्रेजेंट है, दोनों भी साइड में ऑस्टिया प्रेजेंट है। So blood from sinuses enter the heart through ostia and is pump anteriorly to the sinus again. So हर एक फनल शेप चैम्बर पे ऑस्टिया प्रेजेंट है और यही ऑस्टिया के वजह से जो भी ब्लड होता है साइनस में वो हार्ट के अंदर एंटर होता है और जब भी हार्ट पंप होता है, पंप होने के बाद हार्ट में का जो ब्लड है वो फिर से एंटेरियरली साइनस की तरफ आता है ऑस्टिया से। So blood Enter the heart through ostia, और जब भी हार्ट पंप हो जाता है तब भी बाहर आता है साइनस की तरफ, ऑस्टिया से ही बाहर आता है। सो, ये हुआ सर्कुलेटरी सिस्टम ऑफ कॉकरोच। फिर एक बार इसको रिवाइज करते हैं कि ब्लड सर्कुलर सिस्टम इनमें ओपन टाइप का है और वेसल्स जो है वो पुअरली डेवलप है और और ये सब एक स्पेस में ओपन हो रहा है, इसी को हीमोसिल कहा गया है। विसरल ऑर्गन्स जो कुछ भी है हीमोसिल में ओपन स्पेस में, तो उनमें जो ब्लड जब भी पंप होता है तो वो सब ऑर्गन्स के ऊपर पंप होता है, तो इसलिए बाथ इनटू the blood बोला है, उसी को हीमोलिम्फ कहा गया है। और हीमोलिम्फ वो कलरलेस है, उनमें प्लाज्मा और हीमोसाइट्स प्रेजेंट है। और हार्ट का हार्ट ऑफ कॉकरोच जो है उनमें इलोंगेटेड मस्कुलर ट्यूब है और वो mid dorsal line of thorax और एब्डोमेन के वहाँ पे प्रेजेंट है। तो डायग्राम में देखिए इनका जो हार्ट है वो इलोंगेटेड मस्कुलर ट्यूब के समान है और mid dorsal line of thorax and abdomen से हो रहा है। और ये डिफ्रेंशिएटेड है फनेल शेप चैम्बर्स में, इनमें जो चैम्बर्स है ये फनेल शेप है और इनमें ऑस्टिया प्रेजेंट है दोनों साइड में। सो ब्लड जब साइनस में होता है वो हार्ट की तरफ जाने के लिए वो ब्लड ऑस्टिया से होकर जाता है और जब भी हार्ट पंप करता है तो यही ब्लड ऑस्टिया से बाहर निकल के साइनस में आ जाता है। सो, बोला है कि blood from sinuses enter the heart through ostia and is pumped anteriorly to sinus again. So जब भी हार्ट हार्ट को ब्लड होना रहता है तो वो बाहर की तरफ जो साइनस है वहाँ से ब्लड हार्ट की तरफ जाता है ऑस्टिया से होकर, और जब भी हार्ट पंप करता है तब भी ऑस्टिया से ब्लड बाहर आता है साइनस की तरफ। सो, ये हुआ circulatory system of heart. So देखिए डायग्राम में लेबलिंग, एंटीरियर एओर्टा है, एलियरी मसल्स है और हार्ट की चैम्बर शो किया गया है। The respiratory system consist of network of trachea that open through ten pairs of small holes called as spiracles present on lateral side of the body. So अगर रेस्पिरेटरी सिस्टम देखें कॉकरोचेस की तो इनमें नेटवर्क ऑफ ट्रकिया है और वहाँ पे ये सब ten pairs of small holes में ओपन हो रहे हैं, तो इसी को स्पायराकल्स कहा गया है। सो, देखिए कि यहाँ पे नेटवर्क है ट्रकिया का और यही ट्रकिया का network ten pairs of small छोटे छोटे होल्स में ओपन हो रहा है, इसी को स्पायराकल्स बोल रहे हैं और यही स्पायराकल लैटरल साइड में प्रेजेंट है बॉडी के। थिन ब्रांचिंग ट्यूब्स जैसे कि tracheal tubes subdivided into tracheoles carry oxygen from air to all the parts.
सो, क्या बोला गया है कि इनमें थिन ब्रांचिंग ट्यूब्स हैं जैसे कि ट्रकियल ट्यूब्स, और इनमें सब ट्रकियल ट्यूब्स सब डिवाइडेड है ट्रकियोल्स में, और इसी की वजह से वो ऑक्सीजन कैरी करते हैं एयर से ऑल पार्ट्स ऑफ बॉडी की तरफ। सो, उसके बाद में जो है the opening of spiracles is regulated by sphincters. So ये जो स्पायराकल्स की ओपनिंग रेगुलेट होती है स्पिंचर्स से। Exchange of gases takes place by tracheoles by diffusion. So इनमें गैसेस का एक्सचेंज जो है ये ट्रकियोल्स से होता है डिफ्यूजन से। सो, ये हुआ रेस्पिरेटरी सिस्टम। सो एक बार इसे रिवाइज करते हैं कि रेस्पिरेटरी सिस्टम में ट्रकिया का नेटवर्क है और यही ट्रकिया का network ten pairs of small holes पे ओपन हो रहा है, उसी को बोला गया है स्पायराकल्स, और ये लैटरल साइड ऑफ बॉडी में प्रेजेंट है। उनमें थिन ब्रांचिंग है ट्यूब्स की, ट्रकियल ट्यूब, और ट्रकियल ट्यूब सब डिवाइडेड है ट्रकियोल्स में, उसी की वजह से ऑक्सीजन कैरी आउट होता है एयर से ऑल बॉडी पार्ट्स की तरफ। The opening of spiracle is regulated by sphincter. So ये स्पायराकल्स जो है, सो इनका ओपनिंग जो है वो स्पिंचर रेगुलेट करता है, और एक्सचेंज ऑफ गैसेस होती है ट्रकियोल्स के वहाँ पे और diffusion by diffusion. So exchange of gases जो है वो डिफ्यूजन से होती है। सो, उसके बाद में है excretory system. So excretion is performed by Malpighian tubules. So cockroaches में एक्सक्रीशन जो है वो माल्फिजियन ट्यूब्यूल्स से होती है। इसके पहले अपन ने पढ़ा है hundred to one fifty yellow coloured tubules ring जो है वो माल्फिजियन ट्यूब्यूल्स की थी। सो, इनमें एक्सक्रीशन होता है, एक्सक्रीशन परफॉर्म करते हैं Malpighian tubules. Each tubule is lined by glandular and ciliated cells. So हर एक ट्यूब्यूल जो है वो ग्लैंडुलर एंड सिलिएटेड सेल्स से लाइंड है। They absorb nitrogenous waste products and convert them into uric acid which is secreted out through the hindgut. So क्या बोला गया है कि ईच ट्यूब्यूल, माल्फिजियन ट्यूब्यूल जो है हंड्रेड टू वन फिफ्टी, हर एक ट्यूब्यूल ग्लैंडुलर और सिलिएटेड एपिथेलियम से लाइंड है और वो नाइट्रोजनस वेस्ट प्रोडक्ट जो है वो एब्जॉर्ब करके उनको यूरिक एसिड में कन्वर्ट करते हैं और यही यूरिक एसिड एक्सक्रीट होता है हाइंडगट से। सो, बोला गया है Malpighian excretion is perform by Malpighian tubule और हर एक ट्यूब्यूल में ग्लैंडुलर और सिलिएटेड सेल्स है और वो क्या करते हैं कि वो नाइट्रोजनस वेस्ट को एब्जॉर्ब करते हैं और यूरिक एसिड में कन्वर्ट करते हैं और यही यूरिक एसिड एक्सक्रीट होता है बॉडी से हाइंडगट की ओर।
Each tubule is lined by glandular and ciliated cells. They absorb nitrogenous waste product and convert them into uric acid, which is excreted out through the hindgut. So hindgut से ये सब excreted out हो रहा है। Therefore the insect is uricotelic. So ये uric acid को excrete कर रहे हैं तो इन्हें uricotelic बोला गया है। In addition, fat body, nephrocytes and uricose gland also help in excretion. So body, fat body और nephrocytes and uricose gland excretion के लिए हेल्प करती हैं। सो, ये हुआ एक्सक्रीशन। सो एक्सक्रीशन में क्या देखा था, इनमें माल्फिजन ट्यूब्यूल्स है और हर एक ट्यूब्यूल ग्लैंडुलर और सिलिएटेड एपिथेलियम से लाइन है और ये ट्यूब्यूल्स एब्जॉर्ब करते हैं नाइट्रोजनस वेस्ट और कन्वर्ट करते हैं यूरिक एसिड में, और यही यूरिक एसिड एक्सक्रीट हो जाता है throughout the body from hind gut. और उसके बाद में इसी को यूरिकोटेलिक कहा गया है because they excrete uric acid. और समटाइम्स एक्सक्रीशन का काम फैट बॉडी, नेफ्रोसाइट्स और यूरिकोस ग्लैंड भी करते हैं। उसके बाद में है nervous system of cockroach. Nervous system of cockroach consist of series of fused segmented segmentally arranged ganglia joined by partial longitudinal connectives on ventral side. So बोला गया है कि नर्वस सिस्टम जो है कॉकरोच का, वहाँ पे series of fused segmentally arranged ganglia है, मतलब सेगमेंटली अरेंज्ड गैंग्लिया है वहाँ पे, और pair longitudinal connectives on ventral side. So ये लॉन्गिट्यूडनल कनेक्टिव्स है वेंट्रल साइड की तरफ। वेंट्रल साइड मतलब नीचे की तरफ, जहाँ पे बॉडी लैंड से लैंड की तरफ होती है जो बॉडी, वो वेंट्रल साइड है कॉकरोच की। तो इनमें फ्यूज्ड सेगमेंटली अरेंज्ड गैंग्लिया है और वो पेयर्ड है लॉन्गिट्यूडनल कनेक्टिव कनेक्टिव से वेंट्रल साइड की तरफ। सो, इनमें थ्री गैंग्लिया है, lie in the thorax and six in the abdomen. So three तीन गैंग्लिया जो है वो थोरैक्स की तरफ है और सिक्स एब्डोमेन की तरफ है। सो, ध्यान में रखिए, थ्री गैंग्लिया थोरैक्स की तरफ है और सिक्स गैंग्लिया एब्डोमेन की तरफ है। The nervous system of cockroach is spread throughout the body. So ये जो नर्वस सिस्टम है कॉकरोच का थ्रू आउट the body spread है। The head holds a bit of nervous system while the rest of situated along the ventral belly side part of the body. So head में जो है ये bit of nervous system present है और rest is situated along the ventral belly side. So थोड़ा बहुत जो नर्वस सिस्टम नर्व का सेंसेशन है वो हेड की तरफ है, बाकी का सब वेंट्रल बेली साइड के तरफ है बॉडी के। सो, Now you understand that if the if the head of cockroach is cut off, it will be still live for as long as one week. In the head region, the brain is represented by supraesophageal ganglion, which supplies nerves to the antennae and compound eyes. So देखिए कि हेड के तरफ nervous system, bit of nervous system, मतलब थोड़ा सा ही नर्वस सिस्टम है और पूरा नर्वस सिस्टम जो है वो वेंट्रल साइड पे है, मतलब बेली के साइड पे है कॉकरोच के। और अगर अपन कॉकरोच को कट किए, उनका कॉकरोच का हेड कट किए, तो भी वो वन वीक के लिए ज़िंदा रह सकता है, क्योंकि वहाँ पे ज़्यादा ब्लड, जब वहाँ पे नर्व सप्लाई ज़्यादा नहीं है, अगर उसको कट भी करेंगे तो भी वो आठ दिन के लिए ज़िंदा रहेगा। मतलब उसका हेड कट करे बॉडी से, बॉडी और हेड को सेपरेट करे तो भी वो लाइव रह सकता है। उसके बाद में जो हेड रीजन है तो ब्रेन रिप्रेजेंट किया गया है वो सुप्रा इसोफेजियल गैंग्लियन से, और वो सप्लाई कर रहा है नर्व्स, नर्व सप्लाई हो रहा है वहाँ पे एंटीना और कंपाउंड आइज की तरफ। So brain is also called as supraesophageal ganglion, और वहाँ पे नर्व सप्लाई है एंटीना और कंपाउंड आइज को। In cockroach sense organs are antenna, eyes, maxillary palps, labial palps, anal cerci etcetera. So अगर कॉकरोच में देखा जाए तो सेंस ऑर्गन्स जो है वह एंटीना है, उनकी आईज है, मैक्सिलरी पाल्प्स है, लेबियल पाल्प्स है और एनल सरसा है। Compound eyes are situated at dorsal surface of the head. So अब देखिए कंपाउंड आईज जो है कॉकरोच में जो डॉर्सल सरफेस की तरफ जो ऊपर का सरफेस है वहाँ पे प्रेजेंट है। Each eye consist of about two thousand hexagonal ommatidia. So हर एक आई में दो हज़ार हेक्सागोनल ओमाटिडिया है और यही ओमाटिडिया की वजह से हेल्प होती है। सो, देखिए which the help of several ommatidia cockroach can receive several images of an object. So इतने सारे two thousand hexagonal ommatidia present है, उसी के वजह से कॉकरोच बहुत सारी इमेजेस एंड ऑब्जेक्ट को सेंस कर सकता है, देख सकता है। A kind of vision is known as mosaic vision with more sensitivity but raised resolution being common during night, hence it is called nocturnal vision. So इतने सारे ओमाटिडिया हैं, सो यही ओमाटिडिया की वजह से वो बहुत सारी इमेजेस और ऑब्जेक्ट को देख सकता है और यही विजन के वजह से इसे मोज़ाइक विजन बोला गया है। और बहुत सेंसिटिविटी के साथ है ये मोज़ाइक विजन, इनमें लेस रिजोल्यूशन है। सो देखिए ये मोज़ाइक विजन सिर्फ कॉकरोच में पाया गया है because of two thousand ommatidia. So देखिए क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि मोज़ाइक विजन कौन से एनिमल में कौ, कौन से इंसेक्ट में देखा जाता है। तो ये मोज़ाइक विजन सिर्फ कॉकरोच में है और उनमें बहुत ज़्यादा सेंसिटिविटी है और ये नाइट विजन करता है, इसलिए इसे नॉक्टर्नल कहा गया है। सो, ध्यान में रखिए कि आइज़ में दो हज़ार हेक्सागोनल ओमाटिडिया प्रेजेंट है और ये नॉक्टर्नल विजन करता है और इनमें मोज़ाइक विजन होती है। सो, एक बार इसे रिवाइज करते हैं नर्वस सिस्टम को। Nervous system of cockroaches consist of series of fuse segmentally arrange ganglia. So इनमें फ्यूज सेगमेंटली अरेंज गैंग्लिया है, वो पेयर्ड है, लॉन्गिट्यूडनल कनेक्टिविटीज़ है इनमें और वेंट्रल साइड में है। थ्री गैंग्लिया थोरैक्स की तरफ है और सिक्स गैंग्लिया एब्डोमेन की तरफ है। और नर्वस सिस्टम ऑफ कॉकरोच जो है वो थ्रू आउट the body है और हेड की तरफ थोड़ा बिट ऑफ नर्वस सिस्टम है, थोड़ा कम है, वाइल बाकी का पूरा नर्वस सिस्टम पूरी बॉडी की तरफ है, मतलब बेली की तरफ है, वेंट्रल साइड में है, नीचे के साइड में जो पोर्शन ज़मीन से टच हो रहा है वो साइड में नर्वस सिस्टम ज़्यादा है। सो, अगर देखा जाए अगर कॉकरोच का हेड कट करें और बॉडी को सेपरेट करें तो वो वन वीक के लिए ज़िंदा रह सकता है because brain की तरफ नर्व सप्लाई थोड़ा कम है। इन हेड रीजन ब्रेन है और ब्रेन को रिप्रेजेंट किया है सुप्रा इसोफेजियल गैंग्लियन से और वो सप्लाई करते हैं नर्व, एंटीना और कंपाउंड आइज की तरफ। अगर कॉकरोच में देखा जाए तो सेंस ऑर्गन्स है जैसे antenna, eyes, maxillary palps, labial palps, anal cerci etcetera. Compound eyes जो है वो डॉर्सल सरफेस ऑफ हेड की वहाँ पे सिचुएटेड है और इनमें आ, हर एक आई में दो हज़ार हेक्सागोनल ओमाटिडिया, दो हज़ार हेक्सागोनल ओमाटिडिया है और वो हेल्प करते हैं कॉकरोच को कि सेवरल इमेजेस को रिसीव करें और उनका सेंस करें। This kind of vision is also known as mosaic vision. यही विजन को मोज़ाइक विजन कहा गया है और इनमें मोर सेंसिटिविटी है बट लेस रिजोल्यूशन है, being common during night. So ये नाइट के टाइम पे कॉमन है, नाइट के टाइम पे यह कॉकरोच बाहर आते हैं तो इसे नॉक्टर्नल विजन कहा गया है। उसके बाद में है कॉकरोचेस are dioecious. Cockroaches जो है वो डायोशियस है क्योंकि both sex organs are well developed reproductive organs. So इन्हें डायोशियस कहा गया है क्योंकि दोनों भी सेक्स ऑर्गन जो है, जो मेल सेक्स ऑर्गन और फीमेल सेक्स ऑर्गन, वो डेवलप्ड है रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स के साथ। सो आप देखिए फिगर सेवन पॉइंट एटीन में सेवन पॉइंट एटीन में मेल और female reproductive system of cockroach show किया गया है। सो ए वाला डायग्राम देखिए, अपन देख रहे हैं कि यहाँ पे मेल मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम देख रहे हैं, तो वहाँ पे ऊपर की तरफ टेस्टिस को शो किया गया है। टेस्टिस के बाद में अगर इधर देखा जाए तो ये फैलिक ग्लैंड है। उसके बाद में उधर नीचे में स्मॉल ट्यूब्यूल्स है, बाहर की तरफ लॉन्ग ट्यूब्यूल्स है, इधर सेमाइनल वेसिकल है, वास डिफरेंस है, इजैकुलेटरी डक्ट है, राइट फैलोमियर है, वेंट्रल फैलोमियर है, एनल सर्कस है और कॉडल स्टाइल है। सो अब देखिए यहाँ पे सूडो पेनिस भी शो किया गया है, टिटिलरेटर शो किया गया है और लेफ्ट फैलोमियर भी शो किया गया है। So female reproductive system of cockroach में देखा जाए तो ओवरी शो की गई है, ओवरी के नीचे ओविडक्ट है, कॉमन ओविडक्ट और वजाइना भी है, स्पर्मेथिका भी शो किया गया है, गोनाफोफाइसिस भी है, जेनाइटल चैम्बर है, वेस्टिबुलम है, जेनाइटल पाउच कहा गया है, जेनाइटल चैम्बर और वेस्टिबुलर को मिला के, और कोलैटरल ग्लैंड भी शो किए गए हैं। सो, यहाँ पे पढ़ते हैं अपन reproductive system of cockroach, theoretical detail में पढ़ते हैं। कॉकरोच जो है वो डायोशियस है क्योंकि बोथ सेक्स ऑर्गन अच्छे से डेवलप है अलग अलग बॉडीज़ में। सो फिगर में देख चुका है अपन। Female reproductive system consist of pair of testes, one lying on each lateral side in the four to six abdominal segments. So देखिए कि मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम है, वहाँ पे पेयर ऑफ टेस्टीज है, दो टेस्टीज है, पेयर मतलब दो, एक पेयर एक टेस्टीज लैटरल साइड में है four to six abdominal segment में। सो, एक एक टेस्टीज है, पेयर ऑफ टेस्टीज मतलब, तो उनमें की एक टेस्टीज जो है वो लैटरल साइड में है in fourth and six abdominal segments की तरफ, एक इधर है और एक उधर है, दोनों भी लैटरल साइड में है फोर्थ और सिक्स एब्डोमिनल सेगमेंट्स पे। From each testis arises a thin vas deferens. So हर एक टेस्टिस से एक थिन वास डिफरेंस आ रहा है which opens into the ejaculatory duct through seminal vesicle. So देखिए कि अपन ने देखा है कि ये जो टेस्टिस है वो थिन वास डिफरेंस में ओपन हो रहा है, फिर ये इजैकुलेटरी डक्ट में होके सेमाइनल वेसिकल में ओपन हो रहा है। Ejaculatory duct opens into the male gonophore situated ventral to anus. So अब देखिए फिर से एक बार, जो जो टेस्टिस जो है ये अराइज हो रही है थिन वास डिफरेंस में, फिर ये ओपन हो रही है इजैकुलेटरी डक्ट में थ्रू सेमाइनल वेसिकल, मतलब ये टेस्टिस वास डिफरेंस में ओपन होने के बाद में सेमाइनल वेसिकल में ओपन हो रही है और सेमाइनल वेसिकल से इजैकुलेटरी डक्ट में ओपन हो रही है। तो अब देखिए फिर ये ejaculatory duct मेल गोनोफोर में ओपन हो रही है और वो एनस के वेंट्रल साइड में सिचुएटेड है। A characteristic mushroom shaped gland is present in six to seventh abdominal segment which functions as accessory reproductive gland. So यहाँ से क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि मशरूम शेप्ड ग्लैंड है और वो six to seven abdominal segment पे प्रेजेंट है और इनका फंक्शन जो है ये एसेसरी रिप्रोडक्टिव ग्लैंड है। सो, ध्यान में रखिए six to seven abdominal segment पे मशरूम शेप ग्लैंड है और एसेसरी रिप्रोडक्टिव ग्लैंड इसे कहा गया है। और the external genitalia are represented by male gonapophysis and phallomere. So अगर एक्सटर्नल जेनाइटेलिया देखा जाए तो वो मेल गोनापोफाइसिस और फैलोमियर से रिप्रेजेंट किया गया है और काइटिनियस असिमेट्रिकल स्ट्रक्चर है surrounding the male gonophore. So ये फैलोमियर जो है ये काइटिनियस असिमेट्रिकल स्ट्रक्चर है और ये मेल गोनोफोर को सराउंड किया है। The sperms are stored in seminal vesicle and are glued together in the form of bundles called spermatophores which are discharged during copulation. So देखिए ये जो स्पर्म है ये सब सेमाइनल वेसिकल में स्टोर्ड है और वो एक दूसरे को चिपके हुए हैं, मतलब ग्लूड टुगेदर है एंड वो बंडल में फॉर्म हो चुके हैं, इसी को स्पर्मेटोफोर्स कहा गया है और ये डिस्चार्ज होते हैं कॉपुलेशन के टाइम पे। The female reproductive system consist of two large ovaries lying laterally on second and sixth abdominal segment. So देखिए फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में दो लार्ज ओवरीज है और वो सिक्स्थ और सेकंड एब्डोमिनल सेगमेंट पे है। Each ovary is formed of group of eight over ovarian tubules and ovules. So हर एक ओवरी जो है वो एट ओवरियन ट्यूब्यूल्स से बनी है और ओव्यूल से बनी है, containing a chain of developing ova. So ध्यान दीजिए ईच ओवरी, हर एक ओवरी में group of eight ovarian tubules है और ओव्यूल्स है कंटेनिंग अ डेवलपिंग ओवा, उनके अंदर डेवलपिंग ओवा है। Oviducts of each ovary unite into a single median oviduct also called as vagina. So देखिए ओविडक्ट्स जो है वो यूनाइट होके सिंगल मीडियन ओविडक्ट फॉर्म कर रहे हैं, उसी को वजाइना कहा गया है, which opens into the genital chambers, और वो जेनाइटल चैम्बर में ओपन हो रही है। A pair of spermatheca is present in sixth segment which opens into the genital chamber. So ये पेयर ऑफ स्पर्माथिका जो है ये प्रेजेंट है सिक्स्थ सेगमेंट पे, ओपन हो रही है इनटू the genital chamber की ओर।
Sperms are transferred through spermatophores. So ये स्पर्म्स जो है ट्रांसफ़र हो रहे हैं स्पर्मेटोफोर्स से, और ये fertilized eggs are in encased in the capsules called oothecae. So जो फर्टिलाइज्ड एग्स है वो ऊथिके में कलेक्ट किए जा रहे हैं, और ऊथिका है ये reddish, dark reddish to blackish brown capsule है which about three by eight मतलब एट मिलीमीटर लॉन्ग है। सो, देखिए कि फर्टिलाइज एग्स जो है वो एनकेस हो रहे हैं कैप्सूल में, इसी को ऊथिके कहा गया है। और ये जो ऊथिका है ये डार्क रेडिश और ब्लैकिश ब्राउन कैप्सूल है, इनका एट मिलीमीटर लॉन्ग है, थ्री बाई एट, और they are dropped और glued to a suitable surface, usually in crack or recess of high relative humidity near the food source. So ये glued form में होते हैं, suitable surface देख देखकर ये क्रैक होते हैं और हाई रिलेटिव ह्यूमिडिटी जहाँ होती है, फूड सोर्स जहाँ होती है वहाँ क्रैक किए जाते हैं। On an average female produce nine to ten oothecae each containing fourteen to sixteen eggs. So most important question ये है कि यहाँ पे फीमेल जो है वो नाइन टू टेन ऊथिके रिप्रोड्यूस करती हैं, प्रोड्यूस करती हैं और उनमें से फोर्टीन टू सिक्सटीन एग्स होते हैं। The development of Periplaneta americana is pseudometabolous. So इनकी डेवलपमेंट जो है पेरीप्लानेटा अमेरिकाना की ये सूडोमेटा सूडो हाँ sorry the development of Periplaneta americana जो है ये पोरामेटाबोलस है। Paurometabolous meaning there is development through nymphal stage. So paurometabolous मतलब इनमें निम्फल स्टेज डेवलपमेंट है। The nymphs look very much similar like adults. So देखिए इनमें पोरोमेटाबोलस डेवलपमेंट है और निम्फल डेवलपमेंट है, निम्फल स्टेज है। और ये जो निम्स है मतलब न्यूली न्यूली बॉर्न कॉकरोच जो है वो सिमिलर दिखते हैं अडल्ट से। The nymph grows by molting about thirteen times to reach the adult form. So देखिए ये जो निम्फ है ये इनमें थर्टीन टाइम्स मोल्टिंग होती है अडल्ट फॉर्म में रेडी होने के लिए। The next to last nymphal stage has wing pads but only adult cockroach have wings. So next to last nymphal stage में विंग पैड्स होते हैं, बट अगर अडल्ट कॉकरोच में देखा जाए तो इनमें विंग्स आ जाती हैं।